सबसे पहले बिहार पुलिस ने पूरे मामले की जांच आगे बढ़ाई थी। आप लोगों को हालांकि पीएम रिपोर्ट, एफएसएल रिपोर्ट नहीं दी गई थी, लेकिन मौके पर गई थी टीम। क्या कुछ वहां से पता चला था, जल्दी से बताएं, फिर राव साहब आपके पास आ रही हूं, जल्दी से जल्दी कमेंट सर।
देखिए अंजना जी, जब आप तथ्यों के साथ बात को रखती है तो पूरे देश शांति से सुनता है और उस पर भरोसा करता है। उसी तरह बिहार पुलिस के पास जब मामला आया, बिहार पुलिस वहां गई है तो बिहार पुलिस को बहुत से तथ्य वहां पर जांच करती थी और मुंबई पुलिस जांच नहीं करने दी। सबसे बड़ा कि मृत्यु समीक्षा रिपोर्ट जो होती है, प्रथम पुलिस जो जाती है वो सारे तथ्यों को इंक्वेस्ट में भरती है कि कहाँ निशान है, निशान की क्या लंबाई है, क्या चौड़ाई है। पुलिस उसको प्रथम दृष्टि से उसको लगता है कि इनकार की पूरी भरी नहीं, उसी पर पोस्टमार्टम रिपोर्ट डिपेंड करता है। तो वहां पर लगता है कि पूरी मामला जो जितनी तीन एजेंसियां जांच करी है, कहीं ना कहीं इसके पीछे बहुत बड़ा राज है।
ठीक है,
इस राज के पीछे राजनीतिक है, इंडस्ट्री के लोग है कि माफियाओं का है, सारे लोग इस पर है।
ठीक है। एलन राव साहब जल्दी से एक छोटा सा कमेंट। ठीक है राव साहब जल्दी से कमेंट। हाँ
अंजना जी thank you, आपने मौका तो दिया। मैं ये बताता हूँ, ये तो अननेचुरल डेथ है, इसमें तो कोई डाउट नहीं है।
जल्दी बोले।
और अननेचुरल डेथ है तो दो रीजन है, या तो मर्डर है या सुसाइड है।
हाँ।
यहाँ पर सुसाइड के सिम्टम्स ज्यादा नजर आ रहे हैं, जैसे कि अभी दो CFSL experts ने बताया। और सबसे इंपॉर्टेंट बात जो AIIMS के डॉक्टर्स ने अभी डाउट क्रिएट किया है ऑटोप्सी के ऊपर, ऑटोप्सी के डॉक्टर्स से पूछताछ करनी चाहिए, वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। और जो अभी विसरा रिपोर्ट आने वाली है उसके ऊपर ये करेंगे।
जी जी जी
और साथ में सिम्टम्स जो अभी जिक्र कर रहे थे अपने पुलिस ऑफिसर साहब, सिम्टम्स इसमें जरूरी है कि गर्दन लंबी हो जाती है, सलाइवा निकलता है, जीभ निकलती है, आंखें निकलती हैं, पेशाब और सीमन निकलता है।
जी जी बिल्कुल, हाँ हाँ
ये चीजें अगर नहीं है तो ये सारा का सारा इंडिकेट करता है कि ये सुसाइड नहीं है।
बिल्कुल, लेकिन कंक्लूसिव बातें नहीं मिली, इसीलिए AIIMS की टीम को मुंबई जाना पड़ा।
फिर भी एविडेंस, फिर भी यस, लेकिन साथ
हालांकि वो लौट चुके हैं अपने फाइंडिंग्स के साथ। एक ब्रेक के लिए हमें रुकना पड़ रहा है, फाइंडिंग्स के साथ लौट चुके हैं। 17 सितंबर को मेडिकल बोर्ड की टीम है। ठीक है, आप अपनी बात पूरी कर लीजिए, टाइम थोड़ा मुझे मिल गया राव साहब, जल्दी से बात पूरी कीजिए।
कहीं ना कहीं सुसाइड नहीं लगता है तो, लेकिन सुसाइड नहीं लगता तो फिर मर्डर है। मर्डर में इसमें पूरा का पूरा मैं बताता हूँ सर्कमस्टांशियल एविडेंस पे है। किसी ने देखा नहीं, किसी ने लटकते हुए नहीं देखा, यह भी एक एविडेंस है कि कोई किसी ने उसको हैंगिंग करते हुए नहीं देखा। ताला खोलने वाले का बयान सस्पिशियस जी नहीं, वो नहीं, चार चश्मदीद वही तो सस्पेक्ट हैं, वो चार चश्मदीद सस्पेक्ट हैं।
सिर्फ 4 चश्मदीद ने देखा है, 4 चश्मदीद ने देखा है और घंटों घंटों सीबीआई पूछताछ।
मैं मतलब ये बता रहा हूँ, अगर हैंगिंग था तो कहीं ना कहीं उसका फोटोग्राफ होना चाहिए था।
सिद्धार्थ पिठानी, नीरज सिंह, केशव,
मैं मानता हूं ये चारों आदमी कह रहे हैं हमने देखा है, लेकिन इसका कोई साइंटिफिक एविडेंस नहीं है। लेकिन यहाँ पर मर्डर केस में सबसे इंपॉर्टेंट चीज है एविडेंस का अप्रिशिएट किया जाना, और खास तौर से साइंटिफिक एविडेंस इसमें बहुत ज्यादा अहम रोल अदा करेगी। Circumstantial evidence supported with the FSL report, autopsy report और दूसरे जो मौके के साक्ष्य हैं, जो CCTV footage हैं और जितने भी सस्पेक्टेड बातें हैं, सस्पिशियस बातें अगर सामने अगर आई हैं तो वो बेसिकली मुंबई पुलिस को ज्यादा मालूम था, क्योंकि सबसे पहले फर्स्ट रिस्पॉन्डर वो थे। अब उसके बाद ये सीबीआई अपनी इन्वेस्टिगेशन कर रही है। मैं समझता हूं कि सीबीआई सारे एंगल्स को ओपन रखते हुए इसमें इन्वेस्टिगेशन कर रही है।
तेजस्विनी जी, ठीक है, तेजस्विनी जी आपका कमेंट इस पर।
और जी
जी, आपने तो दो दो फोरेंसिक एक्सपर्ट्स को जो सबसे वरिष्ठ वकील पब्लिक प्रोसिक्यूटर निकम साहब, सबको सुना है। अब आप बताइए क्या कह रही थी
देखिए, शुरू से जब मामला संदिग्ध था, मामला संदिग्ध उसी वक्त था जब ये मैंने बताया वीडियो का नहीं था उनका। दूसरी चीज ये कि उनकी जो गले पे निशान था वो भी बहुत बड़ा सवालिया निशान था। तीसरी चीज जो बार बार बातें उठ रही हैं कि चार लोग कह रहे हैं कि हमने देखा, ये चारों किसी ना किसी मसले में फंसे हुए हैं, ये चारों पाक साफ नहीं है, ये चारों किसी ना किसी मैटर में फंसते जा रहे हैं। तो अब उनके कही गई बातों पे भी यकीन करना बहुत मुश्किल होता जा रहा है। हालांकि मैं इसके लिए बोलूंगी कि सीबीआई अपना काम कर ही रही है, लेकिन एटलीस्ट हमें संदिग्धों पे सवाल उठाने का जो राइट है वो हमें मिलना चाहिए।
जी?
और वो शुरू से अगर कोई संदिग्ध दिख रहा है, अगर वो रिया चक्रवर्ती रही हो।
बोल लीजिए रवि जी, जल्दी बोलिए, जल्दी बोलिए, ब्रेक का टाइम हो गया, जल्दी बोलिए, फिर हाथ उठवाए।
एकदम जल्दी बोलूंगा मैडम। जो आपने बोला, जो ये हमारे एनसीबी के जो प्रवक्ता अभी बोल रहे थे, जो बरामदगी हुई है ड्रग्स की, वो एफआईआर अलग है, that is 16/2020, वो उसका इस केस से कोई मतलब नहीं है।
ठीक है, ये किसको नहीं पता है? ये किसको नहीं पता है?
जो रिया वाला केस है उससे कोई मतलब नहीं है, वो एक अलग एक्टिविटी है ऑल टुगेदर, और उसको रिया से जोड़ना भी गलत है।
ये सबको पता है। आपने ऐसे हाथ उठाया था सर, मुझे लगा कि कोई नई डिस्कवरी करके आप लाए हैं हमारे लिए। चलिए, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
एक नई डिस्कवरी और दे दूं।
नमस्कार, मैं हूं Anjana Om Kashyap. हमें उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। लेटेस्ट खबरों के लिए यूं ही देखते रहिए aaj tak, और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।